चार महीने बाद गैस सिलेंडर की कीमतों में पचास रुपए की बढ़ोतरी से आम आदमी की जेब पर एक बार फिर झटका लगा है। एलपीजी सिलेंडर के अचानक बढ़े दामों से गुरुग्राम में महिलाएँ परेशान होकर सिलेंडर को छोड़ चूल्हे पर रोटी पकाने के लिए मजबूर हो गई हैं। देखिए मोहित कुमार की रिपोर्ट।
अचानक बढ़े एलपीजी सिलेंडर के दामों के बाद जो गृहिणी हैं उनको अब चूल्हा चोखा करने में किस तरीके की परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है और कितनी कीमतें जो हैं अब अचानक से एलपीजी सिलेंडर पर बढ़ी हैं, इस बारे में बात करने के लिए हम कुछ महिलाओं के पास पहुंचे हैं। उनसे हम बात भी करेंगे और तस्वीरें भी दिखाएंगे कि जब सिलेंडर के दाम बढ़ जाते हैं तो पोश इलाकों में यानी गुरुग्राम जैसे पोश इलाकों में भी जो है एक बार फिर चूल्हे जो हैं जल उठते हैं। हमारे साथ कुछ महिलाएं हैं, उनसे बात करने की कोशिश करते हैं। जी, सबसे पहले तो अपना नाम बताइए और ये बताइए कि जो दाम बढ़े हैं अचानक से, इससे क्या कुछ परेशानियां आपको हो रही हैं?
तो मैं बताऊँ,
बताइए, आप बताइए।
अब ये देख लो क्या परेशानी हो रही है हमें चूल्हा जलाने में।
मतलब सिलेंडर पे अब तक आप काम करते थे और अचानक से अब चूल्हा आपने जलाया है, क्या कारण रहा इस बात?
महंगाई होगी।
महंगाई। कितना कित, कितना सिलेंडर कितने सिलेंडर आप कितने दाम कब कब बढ़े हैं, कुछ अंदाजा है आपको इस बात?
इतना तो नहीं है। अब ये बता, अब ये तो देख लो भैया, हर महीना ही दाम बढ़ते हुए आए हैं, आप फिर बढ़ा दिए सिलेंडर पर।
अच्छा, ठीक है।
अब आमदनी इतनी है नहीं।
जी, आप बताइए।
तनख्वाहें कुल दस हज़ार रह गई, दस हज़ार ग्यारह हज़ार कोई तनख्वाह ठीक से नहीं देता, समय पर सैलरी भी नहीं मिलती है और हर महीना का बजट इतना ख़राब हो रहा है, हज़ार रुपए के आसपास तो अब सिलेंडर ही आ गया, जो कि कभी 600 का भी था, उससे पहले साढ़े चार सौ का 2014 में था और 2014 से सिलेंडर रिकॉर्ड तोड़। जब से मोदी साहब ने एक सिलेंडर फ्री दिया था उसके बाद तो दाम ऐसे बढ़ते चले जा रहे हैं जैसे चूल्हे पर रखा दूध उबलता चला आ रहा। तो इंसान कैसे अपने बजट को कंट्रोल करेगा? और खाली सिलेंडर नहीं, सरसों का तेल का रेट देख लो कितना क्या भाव जा रहा, कितने दिन हो गए, प्याज कभी चढ़ जाती है, कभी टमाटर ही सिर फोड़ देता, इतनी इतनी महंगाई। आखिर जब मोदी साहब ये महंगाई गृह गृहस्थी में बढ़ा रहा है तो कुछ तनख्वाह बढ़ाने का भी देखे। बाहर नौकरी देखने जाता है, नौकरी नहीं मिल रही, सबसे बड़ी बात तो काम नहीं मिला तो आम बंदा जिंदगी जिएगा कैसे? इस टाइम स्कूलें बिल्कुल बंद कर रखे हैं, बच्चों की पढ़ाई इतनी बर्बाद कर दिया कि सरकारी स्कूल में बच्चे दो साल से स्कूल नहीं जा रहे हैं। बीमारी का एक बहाना देखे, आम पब्लिक की तो पढ़ाई बर्बाद कर दी बच्चों की। तो मोदी साहब जो कर रहे हैं वो बिल्कुल अच्छा नहीं कर रहे हैं। मोदी साहब को सोचना चाहिए, उनकी अपनी तो फैमिली है नहीं, लेकिन देश तो फैमिली वाला है ना। मोदी के और भी जितने समर्थक हैं वो तो फैमिली वाले हैं ना, लेकिन मोदी को आम पब्लिक की ओर अपना ध्यान रखना चाहिए, जो कि मोदी साहब बिल्कुल नहीं सोचते आम पब्लिक में। टीवी के सामने बैठ जाते हैं, मन की बात, मन की बात, मन की बात में क्या बात करके जाते हैं? कभी पब्लिक के बारे में तो सोच समझ के वो कोई बात करके गए नहीं, कुछ भी कह जाओ, लेकिन दुनिया की लाइफ में कोई भी चीज़ अवेलेबल नहीं चल रही है अच्छी।
जी।
बस मैं तो यही कहूँगी।
उज्ज्वला योजना जो है केंद्र सरकार द्वारा शुरू की गई थी, जिसके अंदर प्रत्येक गृहिणी को या फिर हर परिवार को जो है एक सिलेंडर जो है गैस का दिया गया था, मगर आज अचानक से जिस तरीके से पचास रुपये का इजाफा दामों में हुआ है, तो इसके बाद कितना असर जो है आपकी जेब पर पड़ेगा?
पूरा असर पड़ता है। मान लो कहीं अगर नौकरी मिल जाए, अक्सर तो नौकरी नहीं मिल रही है, अगर मिल भी जाती है तो दस हज़ार की सैलरी में इंसान हज़ार रुपए का तो सिलेंडर ही भरवा लेगा, प्लस खाएगा क्या?
फैमिली वाले हैं तो उनका तो दो सिलेंडर लग जाते हैं।
दुख सुख भी है, बच्चे किसी के दो हैं किसी के तीन हैं, तो जेब जेब में बचता ही क्या है? महीना के आखिरी आते आते आप अंदाजा लगा लो भूखे मरने की नौबत आ जाती है, आटा नहीं बचता टंकी में।
जी।
तो बुरे दिन तो हैं ही हैं, कभी अच्छे दिन हमने तो अभी देख, देखे नहीं दो हज़ार चौदह से अभी तक। इंदिरा गांधी, उसके सोनिया गांधी का राज था, एक सही राज था, लोगों का हर चीज़ का एक मेजरमेंट था, ये इतना वो नहीं था जितना आजकल बहुत हालत ख़राब हो रही है। सबसे मोटी बात है काम नहीं मिल रहे लोगों को, जब काम नहीं मिलेगा तो इस महंगाई में बंदा भूखा ही मरेगा, कहाँ से भरवाएगा सिलेंडर?
जी जी जी। आप भी बताएं कि जो सिलेंडर के दाम अचानक से बढ़े हैं, आपके जो परिवार की जो इनकम है, सोर्स ऑफ इनकम है, वो क्या है, और अब अचानक बढ़ने के बाद जो है कितनी दिक्कतें जो आ रही हैं आपको एलपीजी सिलेंडर के माध्यम से चूल्हा चौखा करने में, रोटियां बनाने में, घर का घर को संभालने में?
छोटे छोटे बच्चे हैं तो।
देखो, पहले हमारा जैसे जॉइंट फैमिली थी तो हमारा सिलेंडर कम से कम बीस दिन चल जाता था। अब जॉइंट फैमिली ना होते हुए भी हमारा सिलेंडर बीस ही दिन चल रहा है। देखो, सिलेंडर एक तो महंगा हो गया, ऊपर से सिलेंडर में गैस मुझे लगती है पूरी ही नहीं आती है, या उसमें कुछ भी भर के ऐसा दे देते हैं, अगर हम उसका वेट करवाते हैं तो वो पूरा ही आता है, मगर सिलेंडर तो चल ही नहीं रहा कुछ भी। और इतनी महंगाई में एक महीने में दो सिलेंडर तो एक आम जो फैमिली होती है ना, जिसके दो तीन बच्चे होते हैं, उनको भी एक महीने में दो ही सिलेंडर चाहिए। अब कहाँ से लाए कोई, कहाँ से ला सकते हैं, आमदनी कुछ है नहीं।
जी जी जी। तो कहीं ना कहीं जो महिलाएं हैं वो परेशान हैं इस अचानक बड़ी एलपीजी सिलेंडर की कीमतों के बाद, और इनका साफ तौर पर ये कहना है कि छोटा-छोटा इजाफा जिस तरीके से महंगाई का होता है, उससे एक बड़ा असर जो है परिवारों पर, जो मध्यम वर्गीय परिवार हैं उन पर पड़ता है, चाहे वो पेट्रोल के दाम बढ़ने पर हो या प्याज के दाम बढ़ने पर या सब्जियों के दाम बढ़ने पर या फिर गैस के दाम बढ़ने पर। तो कहीं ना कहीं जिस तरीके से अब हाहाकार है वो गुरुग्राम में भी देखने को मिल रहा है। तो अब ऐसे में देखना होगा कि सरकार ऐसे गृहिणियों की जिस तरीके से परेशानी अचानक से आज बढ़ गई हैं, उसको लेकर के क्या कुछ कड़ा कदम उठाती है। गुरुग्राम से मोहित कुमार, India News Haryana.